वेल्कम बैक दोस्तों कैसे आप सब आप सभी का स्वागत है ड्रामा हिंदी 1551 में पर जेनरल हूँ अपने सेवक को कहते हैं इसे लेकर जाओ और मार दो और तभी वहाँ पर फूगी आते हैं फूगी जेनरल हूँ से कहते हैं क्या आप कुछ भूल रहे हैं जेनरल कि हमारे च सप्राइस वाली बात है ना मैंने अपने मुवमेंट इतने चुपा चुपा के किये फिर भी तुमको पता चल गया कि मैं यहां पर हूँ और हसने लगते हैं बोलते बोलते तब फूगी कहते हैं चीफ हमारे बहुत रिसोर्स फूल इन आदमी है यह तो आपको पता ही होगा और अच्छा यही होगा कि आप यहां यह सब तमाशा करना बंद कर दे जैनरल हूँ कहते हैं जीयो मेरे लिए बहुत इंपोर्टेंट है अगर वे इससे बापस ले जाना चाहता है तो कैंग को खुद ही यहां आना होगा फूगी कहते हैं हमारे चीप ने कहा है कि अगर आप समय से किसी ने भी जीयो को हट करने की ट्राइब भी की तो उसके लिए अच्छा नहीं होगा तब जैनरल हूँ कहते हैं अगर ऐसा हुआ तो तुम क्या ही कर लो के तब फूगी कहते हैं आप समय से कोई भी यहां पर जिन्दा यहां से जिन्दा नहीं बचके जा सकता होगा तब तो जैनरल बहुत गुसा हो जाते हैं और उनके सामने कहते हैं कि तुम मुझे मेरे सामने ही मुझे धमकी दे रहे हो तुम बस एक कैंग के नौकर हो और तुम मुझे दम की दे रहे हो तब हुगी हसते वे कहते हैं हां मैं उनका एक बस नौकर हूँ पर ये भी सुन लो कि तुम कि जो भी तुम चीफ का इडवांटेज लेने का ट्राइ करते हो ना वे कभी बच नहीं पाता है ये तो जानते ही होगे और अगर जीयो तुम्हारे तुम्ह हानी पहुचाने की कोर्सिस की तब तो चीफ तुम्हें कभी छोड़ेंगे भी नी जेनरल हु कहते हैं फूगी तुम मेरे सामने पोलाइट बन रहे हो ना अभी भूगी कहते हैं हां क्यूंकि मैंने बीना कोई जगरे के जीयो को यहां से ले जाना है इसलिए और चीफ भी जीयो को जीयो का वेट कर रहे होंगे तब जेनरल हु फूगी के पास थोड़ा आकर कहते हैं कि बाहर जग आया हुआ है तब जीयो अपने मन में बोलती है अगर क्यांग आये वे होते तो फूगी यहां अखेले अंदर कभी भी नहीं आते और वे तो कब का कोई प्लान बना पर हमला भी कर देते हैं इतना वेट नहीं करते तब जीयो एक्टिंग करने लगती है कि तुम मेरी चिंता मत करो और इन सब पर न एरो रिलीज कर दो और यह सुनते ही जैनरल तो डर जाते हैं और बाकी सब भी डरने लगते हैं और इधर उदर भागने लगते हैं और जैनिक को और देते हैं कि उन सब को जाकर पकड़ो और फूगी भागते भागते एक जगह पर आते हैं जीयो पूछती है कि कहा है फूगी बोलते है कि छीफ को तो पता भी नहीं है इसके बारे में जीयो डाटते भी बोलती है तो तुम अकेले हीरो बनके अंदर क्या करने मरने का ज्यादा शौक चरावा है तब कहते हैं तुमको बचाना मेरा डूटी है इसलिए मैं अंदर आया था और जब तक के लिए वहां पर जैनरल भी आ जाते हैं अपने सानिक के साथ जैनरल उन दोनों को कहते हैं बहुत हिम्मत हो आ गई है तुम लोगों में कि मुझे उल् और हसते हैं फिर फूगी कहते हैं कि उन लोगों को फाइच करने की चौनवती भी देते हैं फूगी जीओ को मना कर रही होते हैं कि उन लोग से लडने की कोईज होती है इन लोग बहुत सारे हैं तुम कैसे लड़ोगे फूगी कहते हैं तुम चिंता मत करो मैं इन सब के साम उने अराम से लड़ सकता हूं फिर फूगी जीयों को घोड़े पर बैठा कर उसे भेज देते हैं वहां से फूगी बोलते रह जाती है कि फूगी ऐसा मत करो तुम अकेलों नहीं लड़ पाऊगे मुझे भी रहने दो पर फूगी कहते हैं कि तुम चीफ का ध्यान रखना और उन सब सैनिकों से अकेले ही लड़ रहे होते हैं जिसके कारण उन्हें बहुत चोट भी लग रही होती है पर वे फिर भी लड़ रहे होते हैं पर लास्ट में फूगी को दो सैनिक तलवार और घोब देते हैं उनके अंदर पर फूगी चिला कर यहीं बोलते हैं जीयों से कि तुम चीफ का ध्यान रखना मेरे तरफ से भी और फूगी अपने लास्ट मुमेंट तक लड़ रहे होते हैं और जियो उनके साथ अपना मुमेंट उनको याद आ जाता है और जेनरल फूगी को लास्ट में मार देते हैं और जियो अब तक घर्व आज शुकी होती है और कैंग उसे पूछते हैं कि तुम्हारा ऐसा हालत कैसे हुआ पर जियो कहती है कि ये लो फूगी ने तुम्हारे लिए दिया है ये कुछ समान अन फूगी ने दिया है पर कैंग पूछते हैं कि फूगी कहा है पर जियो डरते हैं वे कहती है कि ये फूगी अब नहीं रहा फूगी क को जेनरल हूँ ने मार दिया और वे कहते कहते ही वहां पर भीयोस हो जाती है पर कैंग को यह बास सुनके तो बहुत शुक लग जाता है और अब फूगी उनकी साथ नहीं हैं और साथ ही उनके आँखों में किसी की जान उनसे मारने की खुण उनका तरस होता है और अगली होटे कहे हैं कि एक काफीन होता है और तभी वहां पर चीफ के भी सानिक होते हैं और उन में से जीयो भी एक होती है और उन में से एक बोलता है कि जनरल फूगी का बाड़ी आप यही पर छोड़ दें तब ही हम लोग आपको यहां से आगे जाने देंगे तब जनरल बोलते हैं क्या तुम लोग का मुझे पर सक कर रहे हो कि मैंने तुम्हारे साथी को मारा है मैं तो तुम्हारे साथी को यहां तक लेका आया हूँ इसका सुकर बनाओ और यहां पर कितने क्राइम की जा रहे हैं तब भी तुम लोग उसके साइड हो फिर दोनों साइ में आप फूगी को रखिएगा या आप खुद अंदर जाहिएगा जल्दी डिसाइड कर लीजे तब कि जनरल कहते हैं तुम्हारे फूगी ने मुझे मानने की कोर्सिस की थी और तुम अभी उसके साइड ले रहे हो खुले आम शरम नहीं आ रहा है एक क्राइड के साइड ले क्यांग को खुले आम धमकी दे रहे थे तब क्यांग कहते हैं अगर मुझे तुम्हें मरवाना ही होता तो मैं तो अब तक वेट इतना नहीं कर रहा होता अपने साथी का मरने का वेट नहीं कर रहा होता तुम्हारे चलते जो मेरा साथी मरा है ना तुम्हें तो मैं एक दिन एसी मौत दूँगा कि तुम सोचोगे कि मैंने जल्म ही क्यों लिया और तुमारे लिए यही अच्छ होगा कि तुम मुझे चैलेंज मत करो फिर जेनरल अलहस्ते वे कहते हैं चीफ जब आपने डिसाइड करी लिया है कि आप फोर्स का यूज करेंगे तब तो आप इसका कि कभी भी आपके साथ कुछ भी हो सकता है और यह बोल के वे पुगी को रसी से काट देते हैं और फिर उसके बाद वे वहां से चले जाते हैं थैंक्यू दोस्तों यहां तक यह स्टोई दिखने के लिए यह वाला एपिसोड थोड़ा इमोशनल था पर आगे के एपिसोड क पसंद आ रहे हैं तो इसका बाकि सब भी एपिसोड का पार्स बनाए वे हैं तो आप उसको जा कर देख सकते हैं थैंक्यू